स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने channel T H classes N S पर। हमारा मोटो है वे टीच you achieve, यानी हम पढ़ाएं और आप सभी अपनी लाइफ में सक्सेस अचीव करें, साथ ही साथ अपने माता पिता का नाम भी आप रोशन करें। तो स्टूडेंट्स, आज के हम वीडियो लेकर आ गए हैं शारीरिक शिक्षा और योग तीन सौ तिहत्तर इसका कोड है, इसका प्रयोगात्मक कार्य यानी कि practical file. आप बहुत सारे बच्चे हमारे पास कमेंट्स करके कह रहे थे कि ma'am physical education and yoga की भी फ़ाइल आप जो है practical की वो अपलोड कर दीजिए। तो हमने बहुत अच्छे से रिसर्च के बाद ये वीडियो तैयार करी है, इसलिए इसमें थोड़ा सा टाइम लग लग गया, आ, क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा आप सोच सकते हैं कि practical जो फाइल होती है वो काफ़ी ज़्यादा नंबर कैरी करती है, तो काफ़ी रिसर्च के बाद ये सब तैयार करना होता है। और इस जो ये सब मैं तैयार करती हूँ वो मैं अकेले करती हूँ, कई बार जो फैमिली मेम्बर्स हैं वो हेल्प करवा देते हैं, लेकिन मोस्टली मुझे खुद ही ये सब करना पड़ता है, तो थोड़ा सा टाइम लग जाता है। तो प्लीज़ मुझे सपोर्ट करिए, पेशेंस रखिए और सारी मैं आपकी practical files अपलोड कर दूँगी। Don't worry, आपको सारी चीज़ें यहाँ पर अवेलेबल मिल जाती हैं, चाहे 12th का बच्चा हो, 10th का बच्चा हो या फिर hindi medium, English medium, सभी आपको मिल जाएंगे। बस आपको अगर आप चैनल पर नए हैं तो आपको सब्सक्राइब ज़रूर कर दिया कर देना है और साथ ही साथ आपको बेल आइकॉन ज़रूर प्रेस कर देना है, जिससे कि आपकी सारी लेटेस्ट अपडेट्स जो भी इंफॉर्मेशन आपको यहाँ से मिलती है वो टाइम टू टाइम मिल जाए। और साथ ही साथ आपको practicals, solve practical, solve T M में सारा सब कुछ टाइम टू टाइम मिल जाएगा। इसके अलावा मैं आपको बता दूं, जो ये जो है ये आपका hindi medium में practical है और English medium में भी इसका सेम जल्दी ही आने वाला है, तो प्लीज़ चैनल से ज़रूर जुड़े रहें। Stay tuned to this channel. Video पसंद आए तो लाइक ज़रूर करिएगा, शेयर ज़रूर कर दीजिएगा अपने सभी साथियों के साथ ताकि उनकी भी मदद हो जाए। चलिए स्टार्ट कर लेते हैं अपनी वीडियो। मैं हूं तनु। सबसे पहले मैं आपको बेसिक इन्फॉर्मेशन दे दूं, जो कि मैं हर एक वीडियो में आपको देती आई हूं कि आपको जो practical है वो आपको practical पेजेस पे बनाना होता है, जिसमें आपका एक साइड तो ब्लैंक पेज होता है एंड then second side आपका जो है रूल्ड पेज होता है। ठीक है, तो ब्लैंक पेज पे आप लिखने का सॉरी ब्लैंक पेज पे आप ड्राइंग्स या फिर इमेजेस, डायग्राम्स ये सब करने का काम करोगे एंड then rule page पे आप अपना लिखने का काम करोगे। ठीक है, इतनी बात क्लियर है। इसके अलावा अगर आपको ये नहीं पता है अभी तक कि आपको practical जो फाइल है वो किस तरीके से तैयार करनी है, तो मैंने इस पे ऑलरेडी एक वीडियो बना दी है जिसमें मैंने ऑलरेडी बता दिया है कि आपको practical file जो है वो कैसे तैयार करनी है, उसका फर्स्ट पेज कैसे बनाना है। तो बच्चे मेरे पास कमेंट करके कह रहे हैं कि मैम होम साइंस का बता दीजिए या इसका बता दीजिए, पेंटिंग का बताइए, तो आप वो वीडियो जाकर देख लीजिए, आपको सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। उसमें मैंने क्लियरली समझा दिया है, तो वो वीडियो आप जाके देख सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले आपको प्रयोग पहला लिखना है। ठीक है, आपने फर्स्ट पेज तैयार कर लिया, सेकंड पेज पे आपको प्रयोग पहला लिख देना है, देन आपके घटक उपाय। ठीक है, उसमें आपको मांसपेशियों की ताकत ये चीज़ें लिखनी है।
तो ये लिखने के बाद आपको मांसपेशियों की ताकत, मांसपेशियों को दूर करने या किसी प्रतिरोध के खिलाफ कार्य करने की क्षमता को कहते हैं। यहाँ पर ये लिखने के बाद आपको परीक्षण का नाम, ठीक है, तो लड़कों के लिए पुलअप्स और लड़कियों के लिए फ्लेक्स्ड आर्म हैंग। उसके बाद उद्देश्य क्या है इस practical के और फिर उपकरण आ जाएगा आपका। देन आपका ए पार्ट में पुलअप की प्रेक्षण प्रक्रिया आएगी और फिर आपका स्कोरिंग प्रक्रिया। देन आपकी ये आपकी जो डायग्राम या इमेज कह सकते हैं ये आपकी तैयार होगी, ठीक है। तो आप कोशिश कीजिए आप इसको खुद बनाएं, अपने हाथों से बनाएं और जितना आप अपने हाथों से हैंड रिटन अपना practical बनाएंगे उतना अच्छा इम्पैक्ट आपके एग्जामिनर पे पड़ेगा, क्योंकि वो भी एग्जामिनर्स भी ये सोचेंगे कि हाँ बच्चे ने मेहनत करी है, तो आपको जो है एक्स्ट्रा मार्क्स या फिर गुड मार्क्स मिल जाते हैं इनसे जब आप हैंड रिटन बता बनाते हो। और एनीवेज अगर आप हमारे चैनल से ये प्रैक्टिकल्स बना रहे हैं तो ऑब्वियसली आपको अच्छे मार्क्स ही मिलेंगे। देन आपका बी पार्ट तैयार हो जाता है जिसमें आपका फ्लेक्स्ड आर्म हैंग की परीक्षण प्रक्रिया है, ये आपको लिखना है। फिर आपका स्कोरिंग प्रक्रिया आएगा, ठीक है, स्कोरिंग प्रक्रिया लिखना है और फिर स्कोरिंग प्रक्रिया में आपको इस तरीके से ये दो इमेजेस बनानी है, लड़कियों के लिए फ्लेक्सिबल आर्म हैंग और इसमें आपको पहली इमेज ये और सेकंड इमेज ये तैयार करनी है। तो मैंने ये खुद अपने हाथों से तैयार की हुई है, आप भी कर सकते हैं, कोई डिफ़िकल्ट काम नहीं है, बस थोड़ी सी कोशिश आप करेंगे तो सारा सब कुछ आपका क्लियर हो जाएगा। नेक्स्ट आपका निष्कर्ष है, ठीक है, तो ये आपको निष्कर्ष में इसके साथ ये जो तालिका है वो बनानी है, तालिका आप बना दीजिए। यहाँ पर आपका जो फर्स्ट practical है वो एंड हो जाता है। नेक्स्ट आपका सेकंड practical स्टार्ट होता है जो कि है पेशी धीरज, ठीक है, तो ये पेशी धीरज आपको लिखना है। फिर आपका घटक उपाय आ जाएगा जिसमें आपको लिखना है पेशिक धीरज एक थकान की स्थिति में वांछित गुणवत्ता और गति के साथ खेल शारीरिक आंदोलनों को करने के लिए मांसपेशियों की क्षमता होता है। फिर आपको परीक्षण का नाम लिखना है। देन आपका लक्ष्य आ जाएगा और फिर उप, आवश्यक उपकरण एंड देन परीक्षण प्रक्रिया। और फिर अगेन आपकी ये जो डायग्राम्स है, इमेजेस है वो बनेंगी। पहले आपको कदम एक में ये इमेज बनानी है, देन कदम सेकंड में ये बनानी है, ठीक है, ध्यान से देख लीजिए। और नीचे आपको लिख देना है बेंट नी सिटअप्स, ठीक है, तो ये नीचे आपको इस तरीके से लिखना है। देन आपका निष्कर्ष और प्रेक्षण आ जाता है। तो निष्कर्ष और प्रेक्षण में आपको यहाँ तक लिख के और फिर ये तालिका आपको तैयार करनी है। यहाँ आपका सेकंड practical समाप्त होकर तीसरा practical फिर शुरू होता है जो कि है घटक उपाय लिखना है आपको लचीलापन, तो यह गति की पूरी श्रृंखला के माध्यम से जोड़ों को स्थानांतरित करने की क्षमता है। फिर आपको परीक्षण का नाम लिखना है एंड then लक्ष्य लिखना है, लक्ष्य और उसके बाद आवश्यक उपकरण क्या है, फिर आपका परीक्षण प्रक्रिया आ जाएगी। ठीक है, तो नीचे भी आपकी परीक्षण प्रक्रिया कंटिन्यू हो रही है और फिर आपकी ये इस तरीके से एक लड़की की इमेज बनेगी, सिट और रीच टेस्ट, ये इस तरीके से इमेज आपको बनानी है। अगर आप इमेज ना बना पाए तो किसी की सहायता भी आप ले सकते हैं और कोशिश कीजिए आप इसको खुद ही बनाएं तो आपको बहुत अच्छा जो है रिज़ल्ट मिलने को, देखने को मिल जाएगा। फिर आपका स्कोरिंग प्रक्रिया आपको लिखना है और फिर आपका निष्कर्ष और प्रेक्षण, जिसमें आपको इस तरीके से ये जो तालिका है वो तैयार करनी है। ठीक है, तो ये तालिका आपको तैयार करनी है। यहाँ आपका तीसरा practical ख़त्म होता है। नेक्स्ट आपका चौथा practical है घटक उपाय। घटक उपाय में आपको हृदय की मजबूती लिखना है। फिर आपको लिखना है यह चूल्हा और मांसपेशियों की प्रणाली को थकान की स्थिति में वांछित गुणवत्ता के साथ प्रदर्शन करने की क्षमता है। फिर आपका परीक्षण का नाम, लक्ष्य, आवश्यक उपकरण और फिर परीक्षण प्रक्रिया। ठीक है, तो फिर आपकी उसके बाद ये इमेज बनेगी या ये डायग्राम जो है वो ड्रॉ होगा। 12 मिनट रन या वॉक के लिए 400 मीटर का ट्रैक। उसके बाद स्कोरिंग प्रक्रिया पर आपका जो चौथा practical है वो एंड होता है। नेक्स्ट आपका पांचवा practical स्टार्ट हो रहा है, जो कि है घटक उपाय आपको लिखना है। शारीरिक संरचना, शरीर की संरचना मानव शरीर में हड्डी, वसा तथा मांसपेशियों की संरचना का प्रतिशत होता है, ये लिखना है आपको। फिर परीक्षण का नाम, मैं धीरे धीरे स्क्रॉल डाउन कर रही हूँ ताकि आप लोग जो हैं इसको पॉज करके वीडियो को साथ के साथ उतार लीजिए या फिर आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। फिर आपको परीक्षण प्रक्रिया लिखना है और ये जो सूत्र है, फॉर्मूला है, ये आपको हाईलाइट करके सुंदर सुंदर जैसे मैंने लिखा हुआ है वैसे ही लिखना है, बिल्कुल भागना नहीं है, सुंदर सुंदर आप लिखिए तो आपको अच्छे मार्क्स मिलेंगे। फिर नेक्स्ट आपका ये जो फॉर्मूला है वो थोड़ी सी व्याख्या करके हमने दिखाया हुआ है, इसी तरह से आप भी हाईलाइट कर दीजिए। फिर आपका स्कोरिंग प्रक्रिया होगा। ठीक है, फिर आपको स्कोरिंग प्रक्रिया लिखने के बाद ये इस तरीके की ये तालिका बनेगी जो विश्व स्वास्थ्य संगठन तथा द्वारा दी गई जो तालिका है ये तैयार होगी। ठीक है, तो ये तालिका पूरी आपको एज इट इज़ उतार देनी है। यहाँ पे आपका फिर पांचवा practical ख़त्म हो जाता है। नेक्स्ट आपका छठा practical है जो घटक उपाय है, इसमें आपको शक्ति लिखना है। ठीक है, तो जो शक्ति है वो हमारा एक मेन टाइटल हो जाएगा। फिर आपको ये चीज़ें लिखनी है। शक्ति एक अधिकतम शक्ति को कम से कम समय में संभव करने की क्षमता है, जैसे कि तेज़ी, कूद और अनुकरण को फेंकना। फिर आपको परीक्षण का नाम लिखना है और फिर लक्ष्य, आवश्यक उपकरण, परीक्षण प्रक्रिया।
चलिए तो उसके बाद आपको ये इस तरीके की जो है इमेज तैयार करनी है, खड़ी व्यापक कूद। तो एक ग्राउंड टाइप का आपको बनाना है और फिर ये इस तरीके का एक बालक आपको दिखाना है जो कि कूद लगाने की उसमें है, ठीक है, प्रयास में है। स्कोरिंग प्रक्रिया आपको फिर लिखनी है और फिर आपका निष्कर्ष और प्रेक्षण आ जाएगा। और फिर निष्कर्ष और प्रेक्षण में आपको इस तरीके की ये तालिका बनानी है और ये शारीरिक लिखा हुआ है, ठीक है, कंफ्यूज मत होइएगा, ये शारीरिक लिखा हुआ है, थोड़ी पेन पेन की जो इंक है वो फैल गई है। और आगे बढ़ने से पहले अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, और जिससे कि आपको जितने भी प्रैक्टिकल्स हैं वो टाइम टू टाइम मिल जाएंगे, सारी नोटिफिकेशंस आपके पास वीडियोस के आ जाएंगे, कोई भी आपसे जो वीडियो है वो लेटेस्ट अपडेट्स है वो मिस नहीं होंगी। और इसके साथ आपको बेल आइकॉन भी दबा देना है, ठीक है, सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकॉन दबा दीजिए और इस वीडियो को सभी जो NIOS के स्टूडेंट हैं उनके साथ शेयर कर दीजिए। चलिए आगे बढ़ लेते हैं। उसके बाद आपका सातवां practical यहाँ पर स्टार्ट होता है, जिसमें आपको घटक उपाय गति लिखना है। गति हमारा जो है मेन टाइटल हो जाएगा। न्यूनतम संभव समय में अधिकतम दूरी को कवर करने की क्षमता को गति कहा जाता है। फिर आपका परीक्षण का नाम आएगा, लक्ष्य, आवश्यक उपकरण, परीक्षण प्रक्रिया, और फिर यहाँ पर आपकी अगेन ये इमेज आ जाती है, ठीक है। तो ये आपको ये ड्रॉ करनी है। उसके बाद स्कोरिंग प्रक्रिया लिखनी है आपको, और फिर आपका निष्कर्ष और प्रेक्षण में ये तालिका इस तरह से तैयार होगी। नेक्स्ट आपका आठवां practical है, जिसमें कि आपको घटक उपाय लिखना है। बास्केटबॉल ये हमारा मेन जो टाइटल है वो हो जाएगा, और फिर परीक्षण का नाम जॉनसन बास्केटबॉल टेस्ट, उद्देश्य लिखना है फिर आपको, आवश्यक उपकरण, परीक्षण प्रक्रिया। तो ये पूरी प्रक्रिया आपको एज इट इज़ लिखनी है। स्कोरिंग प्रक्रिया लिखनी है। उसके बाद आप एज इट इज़ लिख दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। मैंने हर एक मॉड्यूल में से आपके प्रैक्टिकल्स उठा के सारा सब कुछ किया हुआ है, ठीक है, सॉल्व आपको करके दिखाया हुआ है, कोई परेशानी की बात नहीं है। फिर उसके बाद निष्कर्ष तथा प्रेक्षण में ये आपकी जो तालिका है वो तैयार होगी, ठीक है। फिर आपको इस तरीके से ये जॉनसन बास्केटबॉल थ्रो टेस्टिंग की जो ये चीज़ लिख के हाईलाइट करके आपको ये जो डायग्राम है वो तैयार करना है, ठीक है। कोई मुश्किल काम नहीं है, ये डायग्राम आप तैयार कर लीजिए। उसके बाद आपका नौवां practical स्टार्ट होता है, जिसमें आपका घटक उपाय मेन जो हेडिंग है वो है कपालभाति क्रिया। तो कपालभाति क्रिया मस्तिष्क की ललाट के लिए लाभदायी होती है। उसके बाद आपको उद्देश्य लिखने हैं, फिर आपका उपकरण आ जाएगा। तो मैंने हर एक मॉड्यूल में से उठाया है। ये मॉड्यूल आपका इम्पोर्टेंट है, जिसमें योग कक्षा की तैयारी, अभ्यासी की तैयारी, तो काफ़ी सारे योग होते हैं, काफ़ी सारे आसन होते हैं। तो मैंने हर एक दो जो मेन मेन आसन है, जो मेन मेन योग है वो मैंने उठाए हैं। फिर आपको प्रक्रिया लिखनी है, समय, ठीक है। तो उसके बाद आपको ये समय लिखना है, फ़ायदे और सावधानियाँ।
तो ये सावधानियाँ आपको लिखनी है और फिर आपकी यहाँ पर ये कपालभाति क्रिया करते हुए मनुष्य की इमेज बनेगी। उसके बाद आपका दसवां practical है यहाँ पर ध्यान योग, ठीक है। तो हमारे चैनल पर practical की सीरीज़ चल रही है, अगर आपको नहीं पता है तो सारे प्रैक्टिकल्स आपको फुल्ली solved मिल जाएंगे, आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। आपको लिंक भी प्लेलिस्ट का डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां से चेक कर सकते हैं आप, आपके जो भी प्रैक्टिकल्स हैं। चलिए उसके बाद आपको घटक उपाय लिखना है, ध्यान मेडिटेशन। तो इसमें आप लिखेंगे यौगिक संकल्पना के अनुसार ध्यान एक ऐसा योग्य अभ्यास है जिसमें व्यक्ति किसी विशेष वस्तु, विचार या गतिविधि पर ध्यान केंद्रित करता है ताकि फोकस और अवेयरनेस को बढ़ाया जा सके। उसके बाद आप लक्ष्य लिखेंगे और फिर आपका ये जो उपकरण है वो आप लिखेंगे। Then आपकी योग कक्षा की तैयारी, अभ्यासी की तैयारी और फिर पूरी ये प्रक्रिया आपको एज it is लिख देनी है, ठीक है। Then आपकी जो सावधानियां हैं वो आएंगी, फिर आपकी ये सावधानियां आएंगी और फिर आपका जो लाभ है, ठीक है, लाभ आएगा आपका। और फिर निष्कर्ष और प्रेक्षण में आपकी ये इस तरीके की तालिका बनती है और फिर आपका जो ये एक क्रिया करते हुए मनुष्य है, ये इमेज आपकी तैयार होगी। ये इमेज आप जो है आप बना सके तो वेल एंड गुड है, नहीं तो आप गूगल से भी निकलवा के इसको पेस्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट आपका प्रयोग ग्यारहवा है, हस्त मुद्रा आपका जो है मेन practical हो जाएगा। उसके बाद घटक उपाय में आपको हाथों की मुद्राएं जिनमें सांकेतिक भाषा का प्रयोग होता है उन्हें हस्त मुद्रा कहा जाता है। नेक्स्ट आप उद्देश्य लिखेंगे। Then आपको लिखना है आवश्यकता, योग कक्षा की तैयारी, अभ्यासी की तैयारी, फिर आप पूरी प्रक्रिया लिखेंगे। तो इसमें मैंने बहुत सारी जो मुद्राएं होती है, ज्ञान मुद्रा, वायु मुद्रा, सूर्य मुद्रा, इन सभी मुद्राओं को लिखा है और इसके जो फ़ायदे होते हैं वो भी मैंने इस practical में बताया है, ठीक है। तो सारे फ़ायदे आपको दिखाई दे रहे होंगे। उसके बाद लिंग मुद्रा है हमारा फोर्थ practical, फोर्थ जो पार्ट है इसका, और फिर इसके लाभ, फिर पृथ्वी मुद्रा, ठीक है। तो आप इसको सारे पॉइंट्स इसके लिख लीजिए। Then आपका प्राण मुद्रा, हृदय मुद्रा और वरुण मुद्रा, इन सभी का जो लाभ है वो भी मैंने इसका लिख दिया है। और फिर आपको सभी ये हस्त मुद्राएं मैंने एक साथ जो है इनकी ड्राइंग आपको इस तरह से तैयार कर लेनी है, ठीक है। तो यहाँ पर आपका जो practical है वो हो जाता है कंप्लीट। और आगे आने वाली वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, ठीक है। तो जिससे कि आपकी जितनी भी प्रैक्टिकल्स की वीडियो हैं वो आपको टाइम टू टाइम मिल जाएंगी। वीडियो अगर पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, शेयर ज़रूर करिएगा अपने सभी साथियों के साथ, जिससे उनकी भी मदद हो जाए। Thanks for watching.